हेलो स्टूडेंट्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल TOTALES Accountancy पर एक बार फिर स्वागत है। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर मां शाकुंभरी विश्वविद्यालय सहारनपुर से संबंधित प्रवेश की प्रक्रिया। तो अभी जो मेरिट आएंगी, किस तरह से मेरिट आएंगी, वो सब बातें हम लोग इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। मेरिट कब आएगी और कब से लेकर के कब तक एडमिशन होंगे और टोटल मिलाकर कितनी मेरिट आएंगी। तो ये जो भी हम डिस्कस करने वाले हैं एडमिशन के संबंध में है और मां शाकुंभरी विश्वविद्यालय सहारनपुर। ये जो नोटिस जारी किया गया था, नोटिस 17/7/2023 को जारी किया गया है और इसमें है प्रवेश संबंधी महत्वपूर्ण सूचना। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि क्या सूचना है जो एग्ज़ाम प्रवेश प्रक्रिया से संबंधित है। तो मां शाकुंभरी विश्वविद्यालय सहारनपुर से जो संबंधित महाविद्यालय और संस्थान में स्नातक पाठ्यक्रम में सत्र 2023-24 से में जो अभ्यर्थी प्रवेश हेतु विश्वविद्यालय वेबसाइट पर दिनांक 17/5/2023 से 16/7/2023 तक ऑनलाइन पंजीकरण कराए तथा उसके उपरांत महाविद्यालय संस्थानों में पंजीकरण कराए गए पंजीकृत अभ्यर्थियों की विभिन्न पाठ्यक्रमों में प्रवेश जो प्रक्रिया है वो नियमानुसार आरक्षण को ध्यान में रखते हुए, ठीक है, पालन किया जाएगा प्रवेश का। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, महाविद्यालय संस्थान 5% जो सीट रखेंगे वो किसके लिए के लिए रखेंगे, स्पोर्ट्स कोटे के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए खाली छोड़ दी जाएगी, यानी कि 5% जो कोटा रहेगा वो स्पोर्ट्स वाले विद्यार्थियों का रहेगा। उसके बाद चलते देखिए क्या है, यहाँ पर कुछ निर्देश हैं जिनका प्रवेश लेने वाले अभ्यर्थियों को ध्यान रखना है। तो कुछ निर्देश है, देखिए सबसे क्या निर्देश है, जिस अभ्यर्थी का नाम निर्धारित तिथि को महाविद्यालय द्वारा जो मेरिट लिस्ट में जारी किया जाएगा उस अभ्यर्थी को ही निर्धारित कार्यक्रम अनुसार प्रवेश दिया जाएगा। दूसरा पॉइंट है, जो बच्चे मेरिट सूची में स्थान प्राप्त करने के मैसेज प्राप्त करने के उपरांत अभ्यर्थी विश्वविद्यालय की जो वेबसाइट है उस पर जाकर के अपनी लॉगिन आईडी और पासवर्ड की सहायता से ऑफर लेटर डाउनलोड करेंगे। यानी कि सबसे पहले मेरिट आएगी, जैसे ही मेरिट में आपका नाम आएगा या फिर आपको एक संदेश मैसेज प्राप्त होगा, आप लोग जैसे मैसेज मिल जाए आप अपना ऑफर लेटर डाउनलोड करेंगे। जो ऑफर लेटर डाउनलोड होगा उसके लिए यूज़र आईडी और पासवर्ड की आवश्यकता होगी। उसके बाद है तीसरा पॉइंट, ऑफ़र लेटर, रजिस्ट्रेशन फार्म और सभी जो डॉक्यूमेंट्स हैं और कास्ट सर्टिफिकेट की सभी फ़ोटोकॉपी और फ़ोटो वगैरह लेकर के आप संबंधित महाविद्यालय या फिर संस्थान में निर्धारित तिथि तक अपना प्रवेश जो है सुनिश्चित करेंगे। यानी कि जैसे मेरिट आएगी, आपका नाम मेरिट में आ गया तो आप सभी ऑफ़र लेटर और अपना जो एडमिशन का फॉर्म है वो और सभी डॉक्यूमेंट्स फ़ोटो वगैरह लेकर के आप जिस कॉलेज में आपका नाम आया है आप उस कॉलेज में चले जाएंगे। उसके बाद क्या करना है, पॉइंट नंबर फोर, यह स्मरण कराना समुचित है, यानी कि हमें ध्यान रखना है कि अभ्यर्थी को प्रवेश न लेने की स्थिति में सीट अगर रिक्त रहती है कि स्थिति में ही ओपन मेरिट में प्रवेश का अवसर मिल सकता है। देखिए, आपका फर्स्ट मेरिट में नाम आया और आपने फर्स्ट मेरिट में एडमिशन नहीं लिया है तो आपको सेकंड मेरिट में चांस नहीं मिलेगा। फिर आपको सबसे लास्ट में जब ओपन मेरिट आएगी उसमें चांस मिलेगा ओपन मेरिट में, लेकिन ओपन मेरिट में भी तभी मिलेगा अगर उस कॉलेज में सीट होगी। अगर सीट नहीं होगी तो आपका एडमिशन नहीं होगा। उसके बाद पांचवा पॉइंट है, किसी भी मेरिट लिस्ट की समय सीमा समाप्त होने पर किसी भी अभ्यर्थी को प्रवेश नहीं मिलेगा। अभ्यर्थी द्वारा दी गई सूचना अगर गलत पाई जाती है तो उसका जो प्रवेश है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। उसके बाद अनुसूचित जाति, जनजाति, पिछड़ा वर्ग या कमजोर, ई डब्ल्यू एस, विकलांग इत्यादि, जब भी इनका नाम आएगा तो ये लोग अपने जो भी संबंधित डॉक्यूमेंट्स हैं वो लेकर के आएंगे, अदरवाइज इन्हें आरक्षण का फ़ायदा नहीं मिलेगा। उसके बाद है पॉइंट नंबर एट, प्रवेश लेने के समय सभी मूल शैक्षणिक और अन्य अभिलेख अभ्यर्थी अपने पास रखें, अन्यथा की स्थिति में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। यानी कि उसके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी होने चाहिए। जब आपका नाम मेरिट में आ जाए और आप जब कॉलेज में एडमिशन लेने जाएं तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाने हैं, ठीक है, इनकी फ़ोटोकॉपी और ओरिजिनल दोनों ही आपको लेकर के जाने हैं। तो देखिए, सबसे पहला कौन सा डॉक्यूमेंट्स है, एप्लीकेशन फॉर्म, उसके बाद ऑफर लेटर, ये आपका रजिस्ट्रेशन वाला फॉर्म है। उसके बाद ऑफर लेटर डाउनलोड कर ही लेंगे आप, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, और उसके बाद है डोमासाइल फॉर अदर स्टेट, अगर आप अदर स्टेट के हैं तो डोमासाइल चाहिए। अगर आप माइग्रेशन सर्टिफिकेट, अगर आपने यूपी बोर्ड के अलावा किसी और बोर्ड से एग्ज़ाम दिए हैं सीबीएसई, ठीक है, तो आपको माइग्रेशन भी चाहिएगा। उसके बाद category certificate, weightage certificate, Aadhaar card, passport size photo और डोमासाइल सर्टिफिकेट, ये किसके लिए, फॉर जम्मू एंड कश्मीर। उसके बाद करेक्टर एंड ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, यानी कि टीसी और सीसी। ये आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपके पास होने चाहिए और जब आप एडमिशन लेने जाएं तो आपको ये अपने साथ लेकर के जाने हैं।
उसके बाद देखिए ये जो सूचना है, ये निर्देश है महाविद्यालय संस्थान हेतु। अब संस्था वाले जो कॉलेज वाले हैं वो क्या करेंगे, महाविद्यालय अपने स्तर से समस्त प्रवेश लेने वाले जो अभ्यर्थी हैं उनके जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं उन्हें चेक करेंगे और उसके बाद उसका एडमिशन कंफर्म करेंगे। उसके बाद चलते हैं तीसरे पेज पर। तीसरे पेज पर हमें पता चलेगा कि मेरिट का जो समय है वो क्या रहेगा। देखिए यहाँ पर जो पूरा टाइम टेबल बनाया गया है, तो पहले नंबर पे क्या है कि जो पंजीकरण प्रारंभ होने की तिथि थी वो सत्रह मई रखी गई थी और उसके बाद जो पंजीकरण अंतिम तिथि रखी गई है वो सोलह रखी गई है। और पंजीकरण महाविद्यालय में देखो, और जैसे मैंने ऑनलाइन करा लिया तो मुझे अट्ठारह तक जिस कॉलेज में मैं एडमिशन लेना चाहता था वहाँ पे मुझे अपना रजिस्ट्रेशन कराना था, यानी कि अपने डॉक्यूमेंट्स ले जा कर के देने थे, वो अट्ठारह तारीख है। उसके बाद महाविद्यालय द्वारा अपने यहाँ पंजीकृत छात्रों को जो विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर अपलोड करने की जो तिथि है वो अट्ठारह जुलाई 2023 लास्ट डेट थी। और उसके बाद है पांचवा पॉइंट, देखिए पांचवें पॉइंट में क्या है, पांचवा जो पॉइंट है विश्वविद्यालय पोर्टल पर महाविद्यालय का मास्टर लिस्ट उपलब्ध कराने की तिथि, यानी कि जो विश्वविद्यालय है वो प्रोवाइड कराएगा कॉलेजों को 21 जुलाई 2023 तक। उसके बाद यहाँ से स्टार्ट होता है स्टूडेंट के लिए इन्फॉर्मेशन। महाविद्यालय द्वारा विश्वविद्यालय पोर्टल पर वरीयता सूची अपलोड करने हेतु छात्र छात्रों हेतु जारी करने की अंतिम तिथि कितनी है, 24 जुलाई 2023, यानी कि जो मेरिट पहली मेरिट आएगी, ठीक है, फर्स्ट जो मेरिट आएगी वो 24 जुलाई 2023 12 बजे तक आएगी। विश्वविद्यालय द्वारा ऑफर लेटर जारी करने की तिथि, यूनिवर्सिटी जो ऑफर लेटर जारी करेगी वो कब करेगी, 25 जुलाई 2023 को। और महाविद्यालय द्वारा छात्रों का प्रवेश प्रदान करने की तिथि, यानी कि जो एडमिशन मिलेंगे फर्स्ट मेरिट वालों को वो मिलेंगे 26 से 28 जुलाई के बीच में। महाविद्यालय द्वारा विश्वविद्यालय पोर्टल पर प्रवेश कंफर्म करने की जो डेट है वो 28 जुलाई है। तो देखिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं फर्स्ट मेरिट यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, फर्स्ट मेरिट ये यहाँ पे लिखा हुआ है, तो इसके हिसाब से चलेगा सब कुछ जो यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, आप लोगों ने देख लिया। उसके बाद मैं एक बार फिर से दिखाता हूँ आप लोगों को डेट। देखिए एक बार फिर समझ लेना मोटा मोटा, मेरिट जो आएगी वो आएगी 24 जुलाई 2023 को बारह बजे बारह बजे तक आ जाएगी। उसके बाद आप लोग अगले दिन अपना ऑफर लेटर डाउनलोड करेंगे 25 को, आप 26 को ऑफर लेटर लेकर के अपने कॉलेज में महाविद्यालय द्वारा छात्रों का प्रवेश प्रदान करने की जो तिथि है वो 26 से 28 है। या तो आपने आप भी दे सकते हैं कॉलेज में जा कर के दोबारा से अपना ऑफर लेटर, या फिर कॉलेज वाले खुद से डाउनलोड कर लेंगे, लेकिन आप लोग खुद दे आएँ तो अच्छा है।
चलिए ये हो गया। उसके बाद आपका जो एडमिशन है फर्स्ट मेरिट का लास्ट डेट 28 जुलाई तक आपका जो एडमिशन है फर्स्ट मेरिट का वो हो जाएगा। अब चलते हैं सेकंड मेरिट कब आएगी। देखिए जो सेकंड मेरिट है, ये सेकंड मेरिट है जो वरीयता यानी कि जो मेरिट लिस्ट है वो 31 जुलाई 2023 दोपहर 12 बजे तक तैयार हो जाएगी। आप लोग अगले दिन, सॉरी उसी दिन 31 को ही 5 बजे तक अपने जो ऑफर लेटर है उसे डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद 1 अगस्त से एक और दो, एक और दो में आपको सेकंड मेरिट के एडमिशन मिलेंगे, सेकंड मेरिट के। और उसके बाद आपका जो कन्फर्म होगा एडमिशन वो 2 अगस्त 2023 को हो जाएगा सेकंड मेरिट का। क्या उसके बाद भी कोई मेरिट आएगी? देखिए तीसरी मेरिट, यह है तीसरी मेरिट। जो थर्ड मेरिट आएगी उसका जो प्रोसेस है वो कब से स्टार्ट होगा? तो तीसरी जो मेरिट है उसका जो प्रोसेस है वो 3 अगस्त 2023 दोपहर 12 बजे तक मेरिट आ जाएगी। आपके जो ऑफर लेटर हैं वो 3 ही तारीख को निकलेंगे 5 बजे तक, और उसके बाद आप लोग, आप लोगों के जो एडमिशन है 5 अगस्त को होंगे और उसी दिन कन्फर्म भी हो जाएंगे। ठीक है, तो I hope कि आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि 3 मेरिट आएंगी और 3 की मेरिट की जो डेट है वो कौन-कौन सी है। तो पहले वाली मेरिट की डेट है 24 जुलाई, दूसरी की 31 और तीसरी मेरिट की 3 अगस्त यहाँ पे डेट रखी गई है। आप लोग बिल्कुल समय से अपना एडमिशन करा लें। उसके बाद देखिए जब ये मेरिट ख़त्म हो जाएंगे फर्स्ट सेकंड थर्ड, उसके बाद स्टार्ट होगी ओपन मेरिट। ठीक है, प्रथम ओपन मेरिट और उसके बाद second open merit. Open merit क्या है कि जिन बच्चों का एडमिशन कहीं भी नहीं हो पाएगा, ठीक है, ना यहाँ पे हुआ, ना यहाँ पे हुआ और ना यहाँ पे हुआ, तो वो बच्चे अगर किसी और कोर्स में या और कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनका जो एडमिशन है वो ओपन मेरिट में होगा। ओपन मेरिट का मतलब यह है कि कोई भी बच्चा अगर कहीं पे सीट खाली पड़ी हुई है तो वहाँ पर जा कर के प्रवेश ले सकता है। और जिस कोर्स में उसने रजिस्ट्रेशन कराया हुआ है, जैसे मैंने बी कॉम में कराया हुआ, मेरा मन बदल गया, अब मुझे बी ए करनी है, तो बी ए कर सकता है वो, कोई दिक्कत नहीं है। ओपन मेरिट में सब कुछ हो जाएगा। ओपन मेरिट में आप कॉलेज भी चेंज कर सकते हैं, सब्जेक्ट भी चेंज कर सकते हैं। ठीक है, और उसके बाद अगर आपका कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा। उसके बाद है देखिए फर्स्ट मेरिट। अगर फर्स्ट मेरिट की बात करें तो यहाँ पे फर्स्ट मेरिट के बारे में दिया गया है, छात्रों द्वारा विश्वविद्यालय पोर्टल से ओपन मेरिट हेतु आवेदन पत्र डाउनलोड करने की जो तिथि है वो 6-7 अगस्त रखी गई है। यानी कि सबसे पहले आप लोग ऑफर लेटर डाउनलोड करेंगे। छात्रों द्वारा रिक्त सीटों के सापेक्ष विश्वविद्यालय में आवेदन पत्र जो जमा करने की तिथि है, यानी 6 और 7 को हमारे लेटर निकलेंगे, ऑफर लेटर वो मुझे डाउनलोड करने हैं। जैसे मैं एक स्टूडेंट हूँ, मैंने डाउनलोड कर लिया, मेरा एडमिशन ना तो फर्स्ट में हुआ है, ना सेकंड में, ना थर्ड में, जहाँ हुआ वहाँ पर मुझे लेना नहीं था।
अब मैं बिल्कुल फ्री बैठा हूँ, तो ओपन मेरिट फर्स्ट आएगी, तो मुझे क्या करना है, छः और सात को ऑफर लेटर डाउनलोड कर लेने हैं। छः और सात में मैंने ऑफर लेटर डाउनलोड कर लिया। उसके बाद वो ऑफर लेटर जहाँ पे सीटें खाली हैं उस कॉलेज में मुझे जमा कराना है सात तारीख तक, ठीक है, सात तारीख और दोपहर दो बजे तक। उसके बाद क्या होगा, सात अगस्त दो हज़ार तेईस तक, सात अगस्त दो हज़ार तेईस साढ़े पाँच बजे तक जो कॉलेज है वो यूनिवर्सिटी भेज देगा डिटेल बच्चों की। उसके बाद फिर से ऑफर लेटर मेरिट बनेगी, ठीक है, आठ को मेरिट बनेगी और आठ को ही ऑफर लेटर निकलेंगे और नौ को प्रवेश प्रारंभ होंगे और उसी दिन हमारा जो है नौ को ही एडमिशन डन हो जाएगा। तो ये था पूरा प्रोसेस फर्स्ट मेरिट का। आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि भाई छः सात को ऑफर लेटर, उसके बाद आप लोग जमा करा देंगे साथ में, साथ में ही जो कॉलेज वाले हैं यूनिवर्सिटी भेज देंगे जो भी डिटेल है। फिर उसके बाद मेरिट आएगी और इस तरह से एडमिशन हमारे डन हो जाएंगे। उसके बाद चलते हैं सेकंड मेरिट। सेकंड मेरिट रिक्त सीटों पर सापेक्ष विश्वविद्यालय पोर्टल पर नए पंजीकरण, जिन्होंने अभी तक भी रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है उनके लिए दोबारा से रजिस्ट्रेशन खोल दिए जाएंगे। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दस और ग्यारह में, ठीक है। उसके बाद जहाँ पे सीट खाली है आप लोग अपने डॉक्यूमेंट्स वहाँ पर जमा कराएंगे। विश्वविद्यालय पोर्टल पर महाविद्यालय को मास्टर डाटा उपलब्ध जो कराने की तिथि है वो ग्यारह है। महाविद्यालय द्वारा पोर्टल पर जो वरीयता यानी कि जो मेरिट डिक्लेयर होगी वो बारह में होगी। उसके बाद बारह के बाद क्या होगा, देखिए जैसे मेरिट आएगी बारह में, उसके बाद ऑफर लेटर निकलेंगे बारह में ही और एडमिशन जो होंगे वो चौदह तारीख तक कंप्लीट हो जाएंगे। तो ये थी मेरिट जो कि ओपन मेरिट है दोनों, जो कि लास्ट में चलेंगी जब किसी बच्चे का कहीं भी एडमिशन नहीं होगा, जो रह जाएंगे प्रवेश से वंचित, जो कहीं पे एडमिशन नहीं ले पाएंगे, तो उनके लिए दोबारा से साइट भी खोली जाएगी। तो आप लोग बिल्कुल परेशान ना हो और आपका अगर एडमिशन को लेकर के कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही, लेकिन चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग।